Realme 3 Pro का June Update रिलीज कर दिया गया है। मई वाला अपडेट जो है वो रिलीज नहीं हुआ था, लेकिन जून का जो अपडेट है वो रिलीज हो गया है। बहुत सारे फीचर्स चेंज लॉग में आप देख पाएंगे कि आपको दिया गया है, लेकिन जिन लोगों ने अपडेट किया, जिनके पास ऑटो अपडेट आया था, मेरे पास तो आखिर मैनुअल फाइल भी अभी अवेलेबल है, लेकिन जिन लोगों को ऑटो अपडेट मिला था उनके फ़ोन में फीचर्स तो मिले, लेकिन जो पुराने वाले कुछ बेहतरीन फीचर थे वो गायब हो गए हैं। जी हाँ, जो फीचर है वो अब अवेलेबल नहीं है। तो जिन लोगों को ऑटो अपडेट के थ्रू मिला है उनसे मेरी बातचीत हुई और उन्होंने कुछ ऐसा बताया है कि मैं, मुझ में अब हिम्मत नहीं है कि मैं इस मैनुअल फाइल को इंस्टॉल कर दूं अपने फ़ोन में, ताकि अ, मैं लेटेस्ट वाला सी पॉइंट जीरो सिक्स वर्जन में जा सकूं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है उसके बारे में बता देता हूँ आपको। अगर आप भी सोच रहे हैं तो अपडेट आए तो मेरा यही रिक्वेस्ट होगा, प्लीज़ रुक जाइएगा, अपडेट मत कीजिएगा ये वाला, क्योंकि इसमें बहुत ही भारी नुकसान होने वाला है आप सब लोगों का। मेरा भी हो जाता लेकिन मैंने इंस्टॉल नहीं किया, क्योंकि, अ, जिन्होंने ऑटो अपडेट में किया उन्होंने मुझे वार्निंग दे दिया कि भाई साहब ये, ये प्रॉब्लम आ गई। सबसे बड़ा जो यहाँ पर फीचर गायब किया गया, मतलब हटाया गया है, वो है डार्क मोड। जी हाँ, जो डार्क मोड है वो वाला फीचर एक तरह से कहिएगा डिसेबल ही कर दिया गया है। तो अब आपके फ़ोन में डार्क मोड नहीं दिखेगा, लेकिन अगर किसी के फ़ोन में दिख भी जा रहा है तो वो पूरी तरह से काम ही नहीं कर रहा है, किसी भी जगह पे डार्क मोड काम नहीं कर रहा है। दूसरा जो यहाँ पर भारी बदलाव या दूसरा जो बग या कह सकते हैं फीचर हटाया गया वो है आई केयर में। जी हाँ, अगर आई केयर पहले इनेबल करते थे तो आपको एक ऑप्शन रहता था कि आप कितना ज़्यादा जो है, जो आपका कलर है वो येलोइश वाला उसको कितना बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। लेकिन अब जो है इस अपडेट में वो वाला लाइन ही हटा दिया गया है कि अब आप अपने मन से बिल्कुल भी कलर को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, वो ऑटोमेटिक ही जो दिखता है वैसा ही रहेगा। तो ये वाला भी बहुत बढ़िया फीचर था, उसे हटा दिया गया है। और सबसे दुख भरी बात तो उनके लिए है जो लोग इस डिवाइस में गेम खेलते हैं, चाहे फ्री फायर हो, पबजी हो, कॉल ऑफ ड्यूटी हो, कोई भी गेम खेल रहे हैं, तो आपको गेम स्पेस के अंदर में तीन मोड दिया गया है। जी हाँ, एक कॉम्पिटिटिव रहता है, बैलेंस रहता है और नीचे वाला जो होता है लोअर वाला, वो वाला ऑप्शन आपको रहता है। लेकिन इस अपडेट में जो कॉम्पिटिटिव मोड है हायर वाला, उसे रिमूव कर दिया गया, बैलेंस पे लाकर छोड़ दिया गया। जी हाँ, अब आप दो ही ऑप्शन गेम स्पेस में सेलेक्ट कर पाएंगे अगर आपने सी पॉइंट जीरो सिक्स वाला अपडेट अपने फ़ोन में इंस्टॉल किया। मतलब दिल तोड़ने वाली बात है कि भाई सब जिन लोगों ने डिवाइस को खरीदा ही था कि इस बजट में मुझे अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा, वैसे पबजी का क्या स्थिति है realme के इस डिवाइस में, वही एक्स फिफ्टी प्रो जो कि पचास हज़ार का डिवाइस है, मेरे पास तो एक्स टू है, उसका भी हालत ख़राब है। एक्स टू को तो पूरा बर्बाद ही कर दिया, उसका फ्रेम इतना बेकार हो गया है, मतलब सारे डिवाइस में एक ही प्रॉब्लम है, इतना गंदा फ्रेम ड्रॉप होगा कि आपको खेलने का इच्छा भी नहीं होगा। इसलिए तो मैंने फाइनली अभी पबजी भी अनइंस्टॉल कर रखा है, ऊपर से बाइकआउट चाइना चल रहा है तो सारे ऐप गायब है। लेकिन जो लोग खेलते हैं, जिन्हें अच्छा लगता है, टाइम पास का बहुत ही अच्छा जरिया है, तो उनका realme के डिवाइस में आप फिलहाल कोई भी उम्मीद नहीं दिख रहा है। गेमिंग जो परफॉर्मेंस है वो बढ़ने का मुझे ज़रा भी उम्मीद नहीं दिख रहा है। अब क्या काम कर रही है जो इनका टीम है सॉफ्टवेयर इंजीनियर, वो लोग कौन सा नशा करते हैं मुझे नहीं पता। उससे तो अच्छा था कलर ओएस ही रहता, ज़्यादा बेहतर है। तो यही कुछ चीज़ों के बारे में अभी मुझे जानकारी मिली कि भाई साहब इशूज आ गए हैं जिनको ऑटो अपडेट मिला था और ये फीचर गायब हो गए। तो मेरा इतना ही रिक्वेस्ट रहेगा आप सब लोगों से कि आप लोग जल्दी में कोई भी ऐसा फैसला मत कर लेना कि अपडेट कर लेते हैं फीचर मिल जाएगा, तो बहुत सारे इश्यूज आ जाएंगे इस अपडेट में। तो मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, वेट कीजिएगा, सारे यूट्यूबर का वीडियो वगैरह चेक कर लीजिएगा, जो लोग सच में अपडेट करके दिखाएंगे उन्हीं पे भरोसा कीजिएगा। कुछ लोग तो बस पता चलता है वीडियो छाप देते हैं, तो उनका छोड़ करके तो इंतज़ार कीजिएगा, रिव्यू पढ़ लीजिएगा कम्युनिटी सेक्शन में, जब आपको संतुष्टि मिले तभी जा कर के ये वाला अपडेट इंस्टॉल कीजिएगा, वरना आप बहुत ही पछताइएगा। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, बस इतनी ही जानकारी आप सबको देना था, क्योंकि ये बहुत बड़ी जानकारी है, छूटना नहीं चाहिए था। सब लोगों को इन्फॉर्म करना मेरा काम था, मैंने इन्फॉर्म कर दिया है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन लगा हो कि हाँ टाइम पे बता दिया है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सपोर्ट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड टेक केयर।